उपाध्यक्ष महोदय, राज्यसभा में शून्यकाल के दौरान डॉक्टरों की कमी का मामला उठा। मध्य प्रदेश के राज्यसभा सांसद प्रभात कुमार ने गांवों में डॉक्टरों की कमी से सरकार को अवगत कराया। उन्होंने डॉक्टरों की कमी का आंकड़ा देकर ग्रामीणों को इलाज में आ रही दिक्कतों की जानकारी दी। सांसद ने बताया कि देश की दो तिहाई आबादी गांवों में रहती है, पर उनके इलाज के लिए डॉक्टरों की उपलब्धता एक चौथाई मात्र है। उन्होंने इस आंकड़े को और विस्तारित करते हुए बताया कि सिर्फ पैंतीस प्रतिशत सरकारी डॉक्टर गांवों में है, जबकि भारत की सत्तर प्रतिशत आबादी गांवों में रहती है। उन्होंने सरकारी आंकड़ों का हवाला देते हुए कहा कि पिछले बारह वर्षों में दो सौ प्रतिशत डॉक्टरों की कमी आई है। मातृ मृत्यु दर प्रति लाख जननी वर्ष दो हज़ार बारह में दो सौ चौवन से घटकर सौ होनी चाहिए, लेकिन वह सिर्फ दो सौ बारह तक पहुंच पाई है। उन्होंने ग्रामीण क्षेत्रों में चिकित्सकों की दयनीयता के आंकड़े बताते हुए कहा कि एक हज़ार लोगों पर मात्र जीरो दशमलव छः डॉक्टर उपलब्ध हैं। पैरा। माननीय महोदय, लोकसभा में आंध्र प्रदेश के विशेष दर्जे की मांग को लेकर धरना प्रदर्शन, हड़ताल, तालेबंदी, चक्का जाम, बस रोककर, रेलगाड़ी रोककर और नारे लगाकर सरकार का ध्यान आकर्षित करने का प्रयास कर रहे तेलुगु देशम और क्षेत्रीय कांग्रेस के सांसद प्रदेश को विशेष राज्य में कुछ कम करने पर मानने के लिए तैयार नहीं हैं। उनके प्रदर्शन और नारों के शून्यकाल में दो बार सदन की कार्यवाही पंद्रह पंद्रह मिनट के लिए स्थगित भी की गई। तृणमूल कांग्रेस के सांसदों को चर्चा के लिए मनाने का प्रयास भी किया गया, परंतु तेलुगु देशम के सांसद नहीं माने। अध्यक्ष सुमित्रा महाजन ने भी द्वार पर तथा बाहर खड़े सांसदों को बार बार वापस अपनी सीट पर जाने के लिए कहा, परंतु सांसदों के कान पर जूं तक नहीं रेंगी। सांसद सदन के बाहर खड़े होकर नारे लगाते रहे। पैरा। महोदय जी, खाद्य, सार्वजनिक वितरण और उपभोक्ता मामले के मंत्री राम बिलास पासवान की सीट वहीं पड़ती है, जहां तेलुगु देशम के ग्यारह सांसद खड़े होकर नारेबाजी कर रहे थे। उनके मंत्रालय के स्टार प्रश्न पर जब पासवान किसी कारण से मृत्यु के विषय में हत्यात्मक, आत्महत्यात्मक व दुर्घटनात्मक प्रश्न का जवाब देना चाहा तो सांसदों की तेज आवाज के आगे बोल नहीं पाए। अध्यक्ष ने उन्हें दूसरी सीट पर जाकर बैठने को कहा, जहां से बाद में उन्होंने पूछे गए प्रश्न का उत्तर भी दिया। इससे पूर्व पार्टी के सांसद जब कोई वक्ता उनके आसपास से खड़ा होकर प्रश्न पूछा तो उनके चेहरे की ओर ले जाकर लहराते ताकि उनका कार्ड बाहर जनता के बीच दिखाई पड़ सके। पैरा। अध्यक्ष ने सांसदों के इस हरकत के लिए फटकार भी लगाई। कृषि मंत्री राधा मोहन सिंह ने जब अपनी सीट से प्रश्नों का उत्तर देना शुरू किया तो सांसदों ने तेलुगु में तेज तेज नारे लगाना प्रारंभ कर दिया ताकि उनकी आवाज दूरदर्शन के प्रसारण के माध्यम से देश भर के श्रोता सुन सके। राज्यसभा में कल आने वाला वस्तु व सेवा कर संशोधन विधेयक को लेकर कांग्रेस परेशान है कि अपने विचार सदन में कैसे रखें। कांग्रेस को इस विषय पर हिंदी में बोलने वाला नहीं मिल रहा है। स्टॉप।